आप देख रहे हैं MP7 News सच तो सच है हर खबर सत्यता पर आधारित देखते रहिए MP7 News नमस्कार मैं हूँ शिवानी धाकर आप देख रहे हैं लाखो दर्शकों की पसंद MP7 News वेप एंड यूटूब न्यूज चेनल देखिए आज 28 नमबर की ताजा बड़ी प्रादेशिक खबरे रायपूर आठवी चत्तिसगर राजबाशा दिवस के मोके पर गोश्टी का शुबारंब किया जाएगा CM भुपेश बगेल वर्चूल रूप से करेंगे गोश्टी का सुबारंब महन गासी दास इसमारक संग्राले में आयोजित होगी गोश्टी राजबाशा के समवर्धन और सरक्षण में योगदान देने वाले 11 विबूतियों का सम्मान भी किया जाएगा गोश्टी में संस्क्रती मंत्री अमर जीत भगत भी मोजूत रहेंगे ग्वालिएर पंचायत सचीव के घर से मिली एक करोड से ज्यादा की संपति एक दशमलो 2-5 करोड की संपति जेवरात प्लाट की मिली जानकारी लोकायूकत पुलीस ने आएसे अदिक संपति के मामले में की छापे मारी मस्तूरा के पंचायत सचीव शेलेंद्र जी जाट पर की गई कारिवाही वितरवार के किठोता गाउं में की गई कारिवाही लखनव धर्मांतरण अध्यादेश पर राज्यपाल की मुहर राज्यपाल आनंदी बेन पटेल ने अध्यादेश को दे दिये मंजूरी पहला राज्य बना यूपी, एमपी में भी लव जीहाद के खिलाब कानून बनाने की प्रक्रिया जारी यूपी में सबसे पहले यह कानून बन चुका है लगातार मन्थन के बाद यूपी में लव जीहाद के खिलाब कड़ा कानून बन के तयार है उत्तर प्रदेश में लव जिहाद करने वाले की अब खेर नहीं क्योंकि राज्यपाल द्वारा इस कानून पर मुहर लग चुकी है और यह कानून पूरे प्रावधान के साथ लागू किया गया है भोपाल पत्नी ने अपने दूसरे पत्ती पर लगाया लव जिहाद का आरोप इसलाम कबूल ना करने पर प्रताडित करने का आरोप लगाया गया घर से हिंदु देवी देवता की फोटो नहीं हटाने पर मारपीट का आरोप बेटे पर भी इसलाम धर्म कबूल करने का दबाव बनाने का आरोप लगाया गया अमीद विश्वास के पास इसलाम कबूल करने का प्रमाणपत्र है एहमदाबाद पीएम मोदी ने कोरोना वेक्सिन की तेयारी का लिया जायजा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी एहमदाबाद के जाईडस केडिला प्लांट में पहुचे जहां कोरोना की वेक्सिन के बारे में उन्होंने जानकारी ली इसके बाद पुणे के सीरम इंस्टिट्यूट जाकर भी लेंगे जानकारी और हरियाना के बायकोर्ट प्लांट भी जाएंगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी तीनों जगे जाकर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी लेंगे कोरोना वेक्सिन की जानकारी रायपूर सी एम उपेश बगेल केबिनेट बेठग में धान खरीदी और कोरोना संक्रमन पर होगी चर्चा धान खरीदी की चोती किस्त देने को लेकर हो सकती है चर्चा मोशन की वज़े से फसलों को हुए नुकसान पर चर्चा संबव है आप हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए MP7 News चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि नोटिफिकेशन के माध्यान से हर खबर आप तक आसानी से पहुँच सके